सुबह खाली पेट मात्र दो पत्तियाँ आप चबाकर खा लीजिए, आपके शरीर को बेहद लाभ मिलेंगे। शरीर में जमा जितनी भी गंदगी है वो साफ होगी, जोड़ों के दर्द में आपको आराम मिलेगा। और साथ ही साथ अगर आप बहुत लंबे समय से गैस, एसिडिटी, ज़िद्दी मोटापे से, खून की कमी से, आंखों की कमज़ोर रोशनी से परेशान हैं तो इसमें भी आपको काफ़ी लाभ मिलेगा। कौन कौन सी है ये पत्तियाँ और किस तरीके से इस्तेमाल करनी है, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आप इस पौधे की मात्र दो पत्तियां आप इस्तेमाल करते हैं तो आपको सौ से अधिक बीमारियों में काफ़ी लाभ मिलता है। लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट आप सभी से कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करके मुझे अप्रिशिएट ज़रूर कीजिएगा। आज हम बात कर रहे हैं अजवाइन की पत्तियों के बारे में। अजवाइन का पौधा बहुत आसानी से आप किसी भी नर्सरी से ले सकते हैं और इसे गमले में उगा सकते हैं। अजवाइन के पौधे को उगाना बेहद आसान होता है। मात्र इसकी एक डंडी को तोड़कर अगर आप दूसरे गमले में लगा दें तो भी ये बहुत आसानी से हो जाता है। बहुत कम पानी की ज़रूरत इसको होती है और ये बारहमासी होता है, कभी सूखता नहीं है। आप इसे ठीक से पानी देते रहेंगे तो ये हमेशा होता रहता है। आज की इन पत्तियों का इस्तेमाल करने के लिए आपको अजवाइन के पौधे की ज़रूरत होगी, जो कि बहुत आसानी से आप किसी नर्सरी से ले सकते हैं और गमले में उगा सकते हैं, या फिर आपके आसपास ऐसी कोई जगह खाली है जहां कोई छोटा-मोटा पौधा आप लगा सकते हैं तो बहुत आसानी से लगाया जा सकता है। किस तरीके का होता है देखने में, इसके लिए आपको इमेज यहाँ पर आसानी से दिखा दी गई है। एक छोटा सा वीडियो भी दिखा दिया गया है जिससे आप ये पहचान कर सके कि ये देखने में कैसा होता है। चलिए अब बात करते हैं इसके पोषक तत्वों के बारे में। तो इसके अंदर भरपूर मात्रा में आयरन, कैल्शियम, पोटेशियम, फास्फोरस के अलावा इसमें थाइमोल पाया जाता है जो कि शरीर के लिए काफ़ी फायदेमंद होता है। अब बात करते हैं एक एक करके इसके फ़ायदों के बारे में। तो अगर आपको बहुत लंबे समय से ज़िद्दी मोटापे की समस्या है, वज़न कम ही नहीं होता है, मेटाबॉलिज्म बहुत स्लो है, तो ऐसे में अजवाइन की दो पत्तियां आप सुबह खाली पेट चबा कर खाने की आदत डालें और लगातार पंद्रह दिन तक खाएं, यानी कि दो हफ्ते तक, तो इससे आपको काफ़ी लाभ मिलते हैं। मेटाबॉलिज्म स्ट्रॉन्ग होता है, खाना ठीक से पचता है और साथ ही साथ वो लोग जिन्हें खाना ना खाने का मन करता है या बहुत ज़्यादा भूख लगती है या फिर अगर खाना खा लेते हैं तो गैस, एसिडिटी या ब्लॉटिंग की दिक्कत होती है, तो ऐसे लोगों को भी काफ़ी लाभ मिलता है। इसके अलावा अगर आप बहुत लंबे समय से जोड़ों के दर्द की समस्या से परेशान हैं तो इसमें एनाल्जेसिक तत्व पाए जाते हैं जो कि जोड़ों के दर्द या सूजन को कम करने में काफ़ी मदद करते हैं। तो अगर आप जोड़ों के दर्द की समस्या से परेशान हैं तो इसका काढ़ा आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद रहता है। काढ़ा बनाने का तरीका भी हम वीडियो के एंड में आपके साथ शेयर करेंगे। अगर आप बहुत लंबे समय से हाई कोलेस्ट्रॉल की समस्या से परेशान हैं तो ऐसे में भी अजवाइन की पत्तियों का सेवन या इसके काढ़े का सेवन आपके शरीर के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद रहता है।
जिन लोगों को अभी आंखों की कमज़ोर रोशनी की समस्या है उनके लिए भी अजवाइन की पत्तियां काफ़ी फ़ायदेमंद होती हैं, क्योंकि इनमें पाए जाते हैं ऐसे तत्व जो कि आंखों की रोशनी बढ़ाने में काफ़ी मदद करते हैं। इसके अलावा अगर आप बहुत लंबे समय से खून से जुड़ी हुई समस्याओं से परेशान हैं, जैसे कि शरीर में पीलिए की दिक्कत है या खून कम बनता है या खून की खराबी की समस्या है, तो ऐसे में भी अजवाइन की पत्तियां आपके लिए बेहद लाभदायक होती हैं। जिन लोगों को भी दाद, खाज, खुजली की समस्या रहती है या फिर स्किन पर किसी तरह का कोई इन्फेक्शन है या मुहासों की समस्या से परेशान हैं, तो ऐसे में अजवाइन की पत्तियों को पीसकर इसका पेस्ट अगर आप लगाते हैं तो इससे आपको बेहद लाभ मिलते हैं। अजवाइन की पत्तियों का सेवन करने से आप डिहाइड्रेशन से भी बच सकते हैं, क्योंकि इसमें पानी की मात्रा अधिक पाई जाती है। लीवर में इन्फेक्शन की दिक्कत है या किडनी में पथरी की समस्या है तो ऐसे लोगों को भी अजवाइन की पत्तियों का सेवन या इसके काढ़े का सेवन काफ़ी लाभ देता है। इसके अलावा जो लोग बहुत लंबे समय से दांत की समस्या से परेशान हैं, यानी कि दांत में दर्द रहता है या दांत में कीड़ा लग गया है या मुंह से बदबू आती है, तो ऐसे लोगों को इसके पत्तियों से बना जो काढ़ा होता है उससे गरारे या कुल्ले करने चाहिए, उनको काफ़ी लाभ मिलता है। अगर आप बहुत लंबे समय से सर्दी, खांसी, जुकाम या फेफड़ों के इन्फेक्शन से परेशान हैं तो ऐसे में इसका काढ़ा आपके लिए बेहद फ़ायदेमंद होता है। या फिर आप चाहें तो अजवाइन की जो ताज़ी पत्तियां हैं इसका रस निकाल लें पंद्रह एम एल की मात्रा में, साथ में इसमें आप थोड़ी सी काली मिर्च, थोड़ी सी सौंठ और साथ में थोड़ा सा शहद मिला करके अगर लेते हैं तो दिन में और दिन में एक या दो बार लेते हैं तो इससे आपको काफ़ी लाभ मिलता है। मात्र दो या तीन दिन में खांसी में काफ़ी आराम मिल जाता है। पेट में अल्सर की दिक्कत है या शरीर में यूरिक एसिड की मात्रा बढ़ गई है तो ऐसे में भी अजवाइन की पत्तियां आपको बेहद लाभ देती हैं। जब आप इनका इस्तेमाल करते हैं तो ये शरीर से यूरिक एसिड की मात्रा को कम करती हैं। जहाँ भी यूरिक एसिड इकट्ठा होता है उसे धीरे-धीरे करके पिघलाने लगती हैं, जिससे आपको जोड़ों में दर्द और सूजन में काफ़ी लाभ मिलता है। अगर आपके शरीर में कहीं पर भी सूजन या ब्लॉटिंग की दिक्कत है तो ऐसे में भी अजवाइन की पत्तियों का सेवन करना, इसके काढ़े का सेवन करना आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। सबसे अच्छी बात यह है कि आप इसे जो है डायरेक्ट भी खा सकते हैं, आप इसके काढ़े का या इसके रस का इस्तेमाल भी कर सकते हैं और इसकी पत्तियों को सुखाकर इसके चूर्ण का इस्तेमाल भी आप कर सकते हैं। अगर हम बात करें मात्रा की तो इसका जो रस आप ले देंगे वो पंद्रह से बीस एम एल की मात्रा में ले सकते हैं। अगर आप इसके काढ़े का इस्तेमाल कर रहे हैं तो बीस से तीस एम एल की मात्रा में ले सकते हैं। अगर आप इसके चूर्ण का इस्तेमाल करते हैं तो मात्र दो ग्राम की मात्रा में ले सकते हैं। और अगर आप इसके जो है ताज़ी पत्तियां लेते हैं तो दो तीन पत्तियां या चार पांच पत्तियां आप चबाकर खा सकते हैं। चलिए अब आपको बताते हैं कि आप इसका काढ़ा किस तरीके से बनाकर तैयार करेंगे। तो अगर आपको बॉडी को डिटॉक्स करना है, ज़िद्दी मोटापे को दूर करना है या फिर आप बहुत लंबे समय से फेफड़ों के इन्फेक्शन, गले के इन्फेक्शन से परेशान हैं या जोड़ों के दर्द से परेशान हैं, तो ऐसे में इसका काढ़ा बनाने के लिए आपने पंद्रह से बीस पत्तियां का काढ़ा बनाने के लिए आपने पंद्रह से बीस पत्तियां लेनी है अजवाइन की।
और दो गिलास पानी के साथ उबलने के लिए रख दें। और इसी के साथ इसमें एक चौथाई चम्मच सौंठ आपने डालनी है। साथ में आप यहाँ पर एक चम्मच सौंफ डालेंगे, जो नॉर्मली हम अपने किचन में इस्तेमाल करते हैं। अगर सौंठ ना हो तो इसकी जगह थोड़ा अदरक कूट कर भी आप इसमें डाल सकते हैं। इसके अलावा थोड़ी मात्रा में जीरा आप इसके अंदर ऐड करेंगे, थोड़ी सी तुलसी की पत्तियां भी आप इसमें ऐड करेंगे। इन सारी चीज़ों को अच्छे से पका लें। जब ये पकते पकते लगभग 15 से 20 एम एल या मैक्सिमम 30 एम एल तक रह जाएं तो छान करके आप इन्हें पी लें। अगर अच्छा नहीं है, आप इसमें कुछ मीठा मिलाना चाहते हैं तो गुनगुना होने पर थोड़ा सा शहद मिला करके आप इसको ले लीजिएगा। सुबह खाली पेट या रात को सोने से पहले दिन में एक बार इसका सेवन कीजिएगा। एक से दो हफ्ते में ही आपको काफ़ी लाभ मिलते हैं। लेकिन इसके साथ एक बात का ध्यान अवश्य रखें कि अगर आप गर्भवती महिलाएं हैं, किसी गंभीर समस्या से परेशान हैं या छोटे बच्चे हैं तो अपने डॉक्टर की सलाह के साथ ही इसका सेवन करें। फिर मिलेंगे किसी नई जानकारी के साथ, तब तक अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें और हंसते मुस्कुराते रहें। Stay healthy.